दोस्तों ठीक हो ना आप सब। WhatsApp Ka Delete Message kaise dekhe, जैसे किसी ने मैसेज किया और डिलीट कर दिया तो कैसे देखें बिना किसी ऐप के। तो सेटिंग में आप लोगों को जाना है और यहाँ पे सर्च करना है आप लोगों को, देख सकते हो नोटिफिकेशन एच सिर्फ आप लिखोगे ना तो अपने आ जाएगा नोटिफिकेशन हिस्टोरी। तो इसमें आप लोगों को क्लिक कर देना है। फिर आप लोगों को कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखो नोटिफिकेशन हिस्टोरी ऑफ है तो इसको कर देना है यहाँ से ऑन। और ऑन करने के बाद अब मतलब ये पहले अगर ऑन आपके स्मार्टफोन में नहीं था तो वो मैसेज आप लोगों को नहीं दिखेगा, लेकिन ये अगर आपने ऑन कर दिया और अब मैं अपने दोस्त को बोलूँगा कि मैसेज करो और डिलीट फॉर एवरी वन कर दो, तो मैं देख पाऊँगा। यहाँ से तो डिलीट हो जाएगा, WhatsApp से डिलीट हो जाएगा, लेकिन वहाँ नोटिफिकेशन हिस्टोरी में मुझे सब दिखेगा। तो पहले मैं अपने दोस्त को बोलता हूँ मैसेज करने। तो ये मेरा मोबाइल बंद है और अभी मैंने दो दोस्त से मैसेज करवाया कुछ, जो कि मुझे नहीं पता उन्होंने क्या मैसेज किया है। तो अभी एक और कर रहा है मैसेज और इसके बाद वो कर देगा डिलीट फॉर एवरी। तो देखो मैं इस मोबाइल को कुछ नहीं कर रहा हूँ, वो डिलीट फॉर एवरी कर देगा। देखो अभी मैं मोबाइल देख रहा हूँ इसलिए मुझे पता चल गया क्या मैसेज किया है इन्होंने, बट अब वो डिलीट फॉर एवरी कर देगा तो अब मुझे पता नहीं चलेगा कि इन्होंने क्या मैसेज किया है, क्योंकि मैं मोबाइल नहीं ना देख रहा हूँ। मतलब कोई भी अगर मैसेज करता है तो वो मोबाइल नहीं ना देखते रहता है अपना, तो उसको पता नहीं चलता है और डिलीट कर देता है वो डिलीट फॉर एवरी, तो उसको पता नहीं चलता है क्या मैसेज था। तो इस ट्रिक से उसको पता चल जाएगा। मैं दिखा रहा हूँ आप लोगों को कि ऐसे करना है। और हाँ, वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। तो वो डिलीट कर दिया होगा मैसेज। तो अब लो-, हम लोग मोबाइल खोल लेते हैं। हम लोग मतलब मैं आप लोगों को भी जोड़ रहा हूँ, ऐसे आप बोलोगे कि आप तो अकेले हो। तो देखो यहाँ पे मैसेज मैंने दो दोस्त से करवाया और यहाँ पे देखो इन्होंने भी तीन मैसेज क्या क्या किया, डिलीट कर दिया। और इन्होंने अभी किया, मुझे दिखा था जय श्री राम, इन्होंने मैसेज किया, लेकिन हर टाइम कोई नहीं ना देखता है। तो देखो अब मैसेज डिलीट हो चुका है, मुझे नहीं पता कि इन्होंने क्या मैसेज किया है। तो अब देखना है मुझे, तो अब सेटिंग में जाना है वहीं पे और यहाँ पे फिर सर्च करना है नोटिफिकेशन हिस्टोरी। और फिर सर्च करने के बाद अरे आ जा भाई, देखो आ गया नोटिफिकेशन हिस्टोरी। तो इसमें क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखो क्लिक करना है और यहाँ पे देखो उन्होंने क्या क्या मैसेज किया था। तो एक दोस्त ने मेरा मैसेज किया था सब्सक्राइब नाउ, तो सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना। और एक ने किया था फिर जय श्री राम, फिर यहाँ पे इसको मैंने कॉल किया था तो वो भी यहाँ पे आ जाता है। और फिर यहाँ पे इन्होंने जय श्री राम मैसेज किया था। और WhatsApp से यहाँ पे देखो चार नोटिफिकेशन आया है, तो देखो चार, सब्सक्राइब नाउ, और मतलब यहाँ से आप कहीं का भी हिस्टोरी निकाल सकते हो। जैसे इंस्टाग्राम का भी क्या नोटिफिकेशन आया था, अगर किसी ने डिलीट कर दिया तो वो भी देख सकते हो। क्या किसने आप लोगों को कॉल किया है, मतलब वो भी वहाँ से अगर डिलीट हो जाता है तो यहाँ पे आप लोगों को शो करेगा। तो कॉल से भी आप नहीं बच सकते अगर इस ट्रिक को अपने मोबाइल में ऑन कर देते हो तो। और इसके बाद देखो यहाँ सब्सक्राइब नाउ, जय श्री राम जय श्री राम इन्होंने मैसेज किया है। तो यहाँ से इस ट्रिक को इस तरह अप्लाई करने के बाद आप डिलीट हुआ मैसेज भी देख सकते हो। तो वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।